नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का आज बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम लोग पीसीआर डेटा के ट्रिक्स के बारे में समझेंगे और LiveTrading में कैसे इसे यूज कर सकते हैं और कुछ रूल्स को समझेंगे। जैसे पांच रूल्स मैंने डेवलप किए हैं और जो हम लोग उस पांचों रूल्स को हर दिन प्रैक्टिस करते हैं और जिसकी एक्यूरेसी करीब करीब 65 से 70% आपको LiveMarket में मिलती है। वो क्या रूल्स हैं उसके बारे में बात करेंगे। पीसीआर डेटा को कैसे कैलकुलेट करते हैं, what is PCR data, इसके बारे में हम लोग आज बात करने वाले हैं। और जो वेबिनार का टाइम फ्रेम है वो करीब एक घंटे के आसपास का होगा, जिसमें तीस से पैंतीस मिनट हम लोग कंटेंट के बारे में बात करेंगे और फिर ज़्यादा टाइम हम क्वेश्चन आंसर में स्पेंड करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले चलते हैं हम लोग अपने आज के टॉपिक में, tricks of trading using PCR data. यानी पीसीआर का मतलब हो गया पुट कॉल और रेशियो। यानी Put Call रेशियो को यूज कर करके हम किस तरीके से trading कर सकते हैं इसके बारे में हम बात करेंगे। यानी P stands for put, C stands for call and R stands for ratio. ये Put Call रेशियो क्या होता है, why this put call ratio is important. जैसे टेक्निकल इंडिकेटर्स होते हैं, मूविंग एवरेजेस हैं, अदर इंडिकेटर्स हैं, आरएसआई हैं, कैंडल स्टिक चार्ट्स हैं, बट पीसीआर रेशियो को क्यों इतना इंपॉर्टेंस देना, why PCR is more important than other indicators. तो PCR is, why PCR is important, because PCR की जो फॉर्मेशन होती है वो आपके और हमारे कैपिटल डिप्लॉयमेंट पे होती है। लाइक मूविंग एवरेज जो मूव करती है वो प्राइस को फॉलो करता है, वेयर एज पीसीआर यानी Put Call रेशियो, यानी जब भी आप मार्केट में कोई पोजीशंस क्रिएट करते हैं, यानी आपने सपोज कॉल ऑप्शन खरीदी या पुट ऑप्शन खरीदी या कोई भी पोजीशंस मार्केट में जब क्रिएट की जाती है तो एक लॉट ओपन इंटरेस्ट क्रिएट करने के लिए दो लाख का कैपिटल डिप्लॉयमेंट आता है। दो लाख इस तरीके से आता है कि जो आप एज अ बायर जब आप ऑप्शन खरीदते हैं तो जो आप प्रीमियम पेमेंट करते हैं एज अ मार्जिन, वो तो हो गया from a buyer point of view capital जो आप डिप्लॉय कर रहे हैं। और उसी कॉन्ट्रैक्ट का जो सेलर होता है उसकी मार्जिन, सेलिंग मार्जिन लगती है जो which is approximately one lakh sixty thousand, one lakh fifty thousand, one lakh eighty thousand. तो कुल मिला के एक एवरेज दो लाख का कैपिटल डिप्लॉयमेंट एक लॉट का ओपन इंटरेस्ट क्रिएट होने में लगता है। तो जिस पोजीशंस को क्रिएट होने में कैपिटल की डिप्लॉयमेंट हो रही है उस उस इंडिकेटर की इंपॉर्टेंस ज्यादा हो जाती है, क्योंकि this is a money market. Money market, option market में हर आदमी, हर ट्रेडर का एक ही एम होता है कि मुझे प्रॉफिट बनाना है। तो everyone wants to make money into the option market. तो जो पोजीशंस क्रिएट हो रही है उसका जो माया जाल है, जिस तरीके से पोजीशंस बन रही है, वो आप पूरा पीसीआर रेशियो के थ्रू एक आइडिया लगा सकते हैं कि किस तरीके से मार्केट में पोजिशनिंग हो रही है।
और उस पोजिशनिंग के के जो मेन पैरामीटर्स हैं उसको अगर आप अच्छे से समझ लें तो मुझे ऐसा लगता है कि अदर इंडिकेटर्स जो टेक्निकल इंडिकेटर्स हैं उसके कंपैरिजन में आपको रिजल्ट्स पीसीआर से ज़्यादा बेहतर मिलते हैं। और इसको आप कुछ जैसे टेक्निकल कैंडल स्टिक के जो पैटर्न्स हैं उसके साथ थोड़ा अगर मिक्सअप कर दें तो आपकी एक्यूरेसी बढ़ जाती है। सबसे इंपॉर्टेंट इस पूरे कॉन्सेप्ट में एंट्री पॉइंट है, यानी कि पीसीआर को देख करके आप ये फाइंड आउट कर लेते हैं इजीली कि मार्केट ऊपर या नीचे जाएगी, बट सबसे ज्यादा दिक्कत आती है कि किस लेवल पे हमें एंट्री करनी चाहिए, यानी what is the right entry point for option trading. क्योंकि ऑप्शंस में क्या होता है, time value decay is the most important factor, जो हर दिन टाइम वैल्यू डिके होता है और राइट होने के बाद भी कई बार हम लोग रॉन्ग हो जाते हैं because of right wrong entry point. तो उसे हम समझेंगे कि कैसे कैसे हमें कहाँ पे फोकस करना चाहिए। तो आइए नेक्स्ट स्लाइड में हम चलते हैं। अब ये पांच सिंपल रूल है जिसे हमें हर दिन फॉलो करना चाहिए और बड़े सिंपल तरीके से मैंने इस पांचों रूल को आपके सामने मैं लेकर के आया हूं। और ये पांचों रूल में क्या-क्या हमें फॉलो करना है, किस तरीके से करना है, हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। Rule number one, rule number one ये बोलता है कि हमें trading ग्यारह तीस के बाद करना चाहिए, ग्यारह तीस के बाद करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? क्योंकि फर्स्ट हमारा ऑब्जेक्टिव है इंट्राडे में हम ट्रेड कर रहे हैं। तो अभी जो आज के वेबिनार में हमारा मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि हम इंट्राडे में ऑप्शन trading को कैसे सक्सेसफुल बनाएं और इंट्राडे में हम ऑप्शंस, इंडेक्स ऑप्शंस को किस तरीके से ट्रेड करें, either Nifty, bank Nifty, fin Nifty, Sensex, mid cap. ये जो मेथड है आप किसी भी इंडेक्स पे अप्लाई कर सकते हैं और this method is valid only for intraday. और इंट्राडे में भी इसकी जो एक्यूरेसी है वो 11 बजे से लेके 3 बजे के बीच में आती है। अगर आप इसे 9 से 11 के बीच में यूज करेंगे तो हो सकता है आपको एक्यूरेसी कम मिलेगी, बट 11 से 3 के बीच में इस मेथड की एक्यूरेसी ज्यादा आती है। वो इसलिए आती है क्योंकि जब साढ़े नौ बजे, सवा नौ बजे मार्केट खुलती है तो उस समय का जो ओपन इंटरेस्ट होता है वो ओपनिंग ओपन इंटरेस्ट बहुत मिनिमम ओपन इंटरेस्ट होता है, यानी कि थोड़ी क्वांटिटी का ओपन इंटरेस्ट हुआ, फिर जब 10 बज गए तो और ओपन इंटरेस्ट डेवलप हुआ, फिर साढ़े दस बजे तो और मार्केट में पार्टिसिपेंट्स आए और ओपन इंटरेस्ट क्रिएट हुआ। इस तरीके से मिड मार्केट यानी ग्यारह, साढ़े ग्यारह, बारह बजते बजते एक साइजेबल ओपन इंटरेस्ट मार्केट का क्रिएट हो जाता है। और फिर आप जो put call ratio find out करते हैं उसकी रिलायबिलिटी ज़्यादा होती है, क्योंकि मार्केट में ऑलरेडी निफ्टी में जैसे कॉल साइड में 50-60 लाख शेयर्स की पोजीशन बन चुकी होती है, पुट साइड में भी 70-80 लाख शेयर की पोजीशन बन, बन चुकी होती है, तो वो एक अच्छी खासी पोजीशन बनी हुई होती है, तो आप Put Call रेशियो को एनालाइज कर सकते हैं। अगर आप Put Call रेशियो को 9:30 में एनालाइज करेंगे तो टोटल मार्केट की आउटस्टैंडिंग ओपन इंटरेस्ट पोजीशन से कॉल साइड में 20 लाख है और पुट साइड में 30 लाख है, तो पोजीशंस कम होने के कारण वो पोजीशंस कभी भी वॉलेटिलिटी में शिफ्ट हो सकती है और चेंज हो सकती है। तो कई बार आप लोगों ने ये देखा होगा कि सुबह सुबह का डेटा अचानक से चेंज होने लगता है। This is because of low open interest, क्योंकि ओपन इंटरेस्ट कम रहेगा और मार्केट अचानक से गिरेगी या बढ़ेगी तो वो ओपन इंटरेस्ट लिक्विडेट हो जाते हैं और वो लिक्विडेट हो जाएंगे तो वो पीसीआर चेंज हो जाएगा। इसलिए रूल नंबर वन is, अगर हम पीसीआर के बेसिस पे ट्रेड कर रहे हैं तो इसकी accuracy and reliability is higher after 11, 11:30। उसका रीजन ये है कि सफिशिएंट ओपन इंटरेस्ट क्रिएट हो जाता है। Rule number two, rule number two में हमें ये देखना है कि सपोज कीजिए पीसीआर, सपोज कीजिए पीसीआर 11 बजे के बाद पीसीआर का जो डेटा है that is, that is से 1.50, 1.50 अगर पीसीआर का डेटा मिल रहा है, it is more than 1, अगर एक से ज्यादा होता है, greater than 1 is positive, greater than 1 is positive, और लेस देन 1 हम इसे मान के चलते हैं कि नेगेटिव साइन है। तो सेकेंड रूल ये बोलता है कि हमें ट्रेंड आइडेंटिफाई करना है मार्केट का, यानी इंट्राडे में मार्केट का क्या ट्रेंड लग रहा है, और ये पीसीआर डेटा के ऊपर हम आइडेंटिफाई करेंगे। और ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे के बाद आपको ये देखना है कि PCR ratio is more than 1 और लेस देन 1। अब इसमें भी कई चीजें हैं, मैं आगे डिस्कस करूंगा। लेस देन 1 और मोर देन 1 में अगर 1 के आसपास ही एकदम है तो आप उसे बैलेंस्ड पीसीआर बोलेंगे, और सपोज कीजिए अगर 1 से ज्यादा है, 2 है और 1.75 है तो उसे इम्बैलेंस पीसीआर बोलेंगे। अगर बैलेंस पीसीआर है तो कई बार मार्केट साइडवेज होती है, तो हमें थोड़ा इम्बैलेंस पीसीआर अगर हो तो उसमें ट्रेड करना ज्यादा बेहतर होगा। इम्बैलेंस पीसीआर को कैसे कैलकुलेट करें, अभी मैं एक्सेल में आपको वो समझाने की कोशिश करूंगा कि बैलेंस पीसीआर क्या है, इम्बैलेंस पीसीआर क्या है और उसे कैसे देखना चाहिए। बट अभी रूल्स को समझ लेते हैं। तो रूल नंबर 2 ये बोलता है कि हमें मार्केट का ट्रेंड आइडेंटिफाई करना है 11 बजे के बाद पीसीआर डेटा को देखते हुए। पीसीआर डेटा अगर ग्रेटर देन 1 है तो पॉजिटिव और लेस देन 1 है तो नेगेटिव। अब इसमें पीसीआर डेटा में दो काफी इंपॉर्टेंट चीज है। हम लोग क्या है नॉर्मली खाली निफ्टी को देखते हैं, निफ्टी और बैंक निफ्टी। निफ्टी का आप ये मान के चलिए कि अगर बॉडी हमारी है तो बॉडी का ऊपर का पार्ट और नीचे का पार्ट आप समझें तो निफ्टी बॉडी का ऊपर का पार्ट हो गया और बॉडी के नीचे का पार्ट आप बैंक निफ्टी मान सकते हैं। तो अगर बैंक निफ्टी का डेटा पॉजिटिव है तो और निफ्टी का डेटा फ्लैट टू नेगेटिव भी है तो उस केस में कई बार क्या होता है कि मार्केट साइडवेज होगी या पॉजिटिव की तरफ मूव कर सकती है। तो हमें दोनों को ध्यान में रखना चाहिए कि निफ्टी का डेटा क्या पीसीआर आ रहा है और बैंक निफ्टी का भी पीसीआर क्या आ रहा है। अगर दोनों पीसीआर नेगेटिव हैं तो मार्केट नेगेटिव की तरफ जाने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा होती है, और दोनों पीसीआर यानी निफ्टी के पीसीआर और बैंक निफ्टी के पीसीआर दोनों अगर पॉजिटिव हैं तो इसका मतलब पूरा पूरी बॉडी में स्ट्रेंथ है और मार्केट ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा होती है। जैसे आज मंथली एक्सपायरी थी तो आज आप लोगों ने देखा होगा कि बैंक निफ्टी का जो पीसीआर था वो ज्यादातर टाइम पॉजिटिव साइड रहा और निफ्टी का PCR flat to positive, flat to positive इस तरीके से था। तो फाइनली हम लोगों ने देखा कि निफ्टी में बाउंस आई और निफ्टी बार बार नीचे गिर के बाउंस कर रही थी और it was overall positive undertone की तरफ आज मार्केट था। जो पुट बायर्स थे उनको ज्यादा नुकसान हुआ और कॉल जो बायर्स थे उनकी वॉलेटिलिटी थी बट अल्टीमेटली कॉल्स में ही प्रीमियम रहे। तो इस तरीके से हमें रूल टू में ये देखना है कि 11 बजे के बाद पीसीआर का डेटा से हमें ट्रेंड क्या बोल रहा है। तो ट्रेंड हमें मिल गया second point. Rule number three, ये सबसे इंपॉर्टेंट है रूल नंबर थ्री, जिसमें सबसे ज्यादा दिक्कत आती है और सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट और इसमें डिसिप्लिन इसी पॉइंट नंबर थ्री में है जो हम लोग फॉलो नहीं कर पाते हैं या कई ट्रेडर्स एग्रेशन में फॉलो नहीं कर पाते हैं। और मार्केट आपको डेली मौका देती है। आज भी हम देखेंगे चार्ट्स में किस तरीके से हमें कॉल्स में मौका मिल रहा था। कल जो मार्केट 300 पॉइंट गिरी थी, कल का डेटा को भी हम बैक एनालाइज करने की कोशिश करेंगे कि क्या इसके ऊपर हमें आ, किस तरीके से ये रूल को फॉलो करने से हमें प्रॉफिट मिलता नहीं मिलता। तो ये इंटर कॉल और put closer to VWAP level with PCR data, ये रूल नंबर थ्री ये बोलता है कि सपोज कीजिए पीसीआर डेटा, पीसीआर डेटा से मुझे ये पता चला कि मार्केट का ट्रेंड फॉर एग्जांपल अप है। अगर अप है तो मुझे क्या करना है, मुझे कॉल लेना है। अप है तो कॉल लेना है, ये फाइनल हो गया। अब कॉल किस समय लेना है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। अब हमें पूरे दिन 11 बजे से 3 बजे के बीच में वेट एंड वॉच करना चाहिए और जैसे ही मार्केट वॉल्यूम वेटेड एवरेज के आसपास मिले विच इज वीवैप, अगर आपको वीवैप नॉर्मली नहीं मिल पा रहा है तो आप जो भी trading प्लेटफॉर्म यूज करते हैं वहां पे आपको निफ्टी की trading एवरेज मिलेगी। निफ्टी की trading एवरेज आपको हर हर सॉफ्टवेयर में मिलती है, आइदर trading प्लेटफॉर्म हो या फिर आ, कोई भी टेक्निकल सॉफ्टवेयर हो, कुछ भी हो। वीवैप अगर नहीं मिल रहा है तो आप trading एवरेज को यूज कर सकते हैं। तो निफ्टी की जो trading एवरेज है पूरे दिन की, जिस समय सपोज कीजिए आप मार्केट में ग्यारह बारह बजे के आसपास आपने देखा निफ्टी की जो trading एवरेज है, उस trading एवरेज के आसपास अगर आप निफ्टी खरीदते हैं, निफ्टी की कॉल ऑप्शन खरीदते हैं, तो उसे हम मानते हैं right entry point. Right entry point पे एंट्री करने से फायदा क्या होता है, हमारा स्टॉप लॉस हंटिंग का रिस्क कम हो जाता है और हम एक साइजेबल स्टॉप लॉस के साथ काम कर पाते हैं। अगर हम एवरेज से दूर एंट्री कर लेते हैं कहीं पे भी ऑप्शंस में, तो कई बार क्या होता है कि आपकी जो निफ्टी की प्राइस है वो एवरेज के आसपास आते आते हमारा स्टॉप लॉस हिट होने लग जाता है और हम ट्रेड में एग्जिट होना होता है। इसलिए और पूरे दिन में मार्केट अपनी एवरेज पे एक न एक बार आपको आती है। ग्यारह बजे के बाद अगर वीवैप पीसीआर पॉजिटिव है, ट्रेंड पॉजिटिव है, तो मार्केट पूरे दिन में एक ऐसा मौका आपको देती है जो आपको एवरेज के आसपास एंट्री करने का मौका मिलता है। तो पीसीआर अगर पॉजिटिव है तो हमें कॉल साइड में एंट्री करनी है, वीवैप के आसपास लेना है, और पीसीआर अगर नेगेटिव है तो हमें पुट में एंट्री करनी है और हमें वीवैप के आसपास पुट लेनी है। <clears throat> ना अगला क्वेश्चन हमारे मन में आता है कि हमें कौन सी स्ट्राइक लेनी चाहिए। तो हमेशा हमें एट the money में काम करना चाहिए, यानी कि अगर, और एट the money आप कहाँ से निकालेंगे, एट the money आप निकालेंगे स्पॉट लेवल से। स्पॉट लेवल और फ्यूचर में कई बार आप देखेंगे कि प्रीमियम होता है, सौ सौ पॉइंट का प्रीमियम है। जब प्रीमियम बहुत ज्यादा है तो आप फ्यूचर से एट the money निकाल सकते हैं, और जब प्रीमियम कम है यानी पचास साठ पॉइंट का ही प्रीमियम है तो आप स्पॉट लेवल से ले सकते हैं। यानी स्पॉट लेवल और फ्यूचर लेवल, इन दोनों के डिफरेंस के बीच की कोई भी स्ट्राइक आप ले सकते हैं। यानी स्पॉट लेवल अगर सपोज कीजिए बाईस हजार है और फ्यूचर लेवल बाईस एक सौ है, तो आपकी जो trading स्ट्राइक्स होनी चाहिए बाईस हजार हो सकती है, बाईस हजार पचास हो सकती है, बाईस हजार एक सौ हो सकती है। इन तीनों स्ट्राइक्स में भी जिसमें भी आपको कंफर्टेबल लगे आप trading कर सकते हैं। बट इससे जब हम बाहर जाएंगे तो वहां पे आपको टाइम वैल्यू का रिस्क ज्यादा होगा, यानी अगर बाईस दो सौ आप करते हैं तो वहां पे ठीक टाइम डीके का रिस्क ज्यादा हो जाता है। तो ये पॉइंट क्लियर है कि <clears throat> rule number one हमें ग्यारह तीस के बाद ये डेटा वैलिड है। रूल नंबर टू, हमें पीसीआर के डेटा को आइडेंटिफाई करना है, उससे ट्रेंड मुझे मिल गया। अब ट्रेंड सपोज पॉजिटिव मिल गया तो फिर हमें वेट एंड वॉच डिसिप्लिन के साथ करना है। और रूल नंबर थ्री ये बोलता है कि हमें वीवैप के आसपास एंट्री मिले तो हमें लेनी है।
अब सपोज पूरे महीने में 22 trading सेशन होते हैं, अब 22 trading सेशन में हो सकता है आपको 2-3 trading, trading सेशन ऐसे मिलेंगे जब आपको वीवैप पे कई बार ट्रेड नहीं मिलेगा, बट 22 में से 17-18 trading सेशन आपको ऐसे होंगे जब आपको मार्केट 11 बजे के बाद वीवैप पे वो एंट्री मिल जाएगी और जिसमें आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाएगा और छोटा स्टॉप लॉस होगा। अब और जनरली अगर आपने वीवैप पे लिया तो आपको टारगेट 30 से 40 पॉइंट इंट्राडे में निफ्टी पे रखना चाहिए, यानी कि 1500 से 2000 रुपए का प्रॉफिट पर लॉट। यानी आप कोई भी एक लॉट जब खरीदते हैं तो एवरेज प्रीमियम 100-120 होगी, तो आपकी कैपिटल डिप्लॉयमेंट आ गई करीब करीब बारह पंद्रह हजार मैक्सिमम, पंद्रह हजार मैं मैक्सिमम पकड़ लेता हूँ कि एक लॉट लेने में 15,000 का कैपिटल लगा। और उसके ऊपर अगर आपने 1200-1500 का भी प्रॉफिट बुक किया एक लॉट पे तो आपकी रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 10% के आसपास हो जाती है। यानी कि हमें 25, 30, 35, 40 पॉइंट की रेंज में कहीं भी मिले प्रॉफिट बुक करने का टारगेट होना चाहिए। अगर आप मल्टीपल लॉट्स में कर रहे हैं तो 25, 30, 35, 40 पे आप बुक कर सकते हैं। स्टॉप लॉस अगर आप वीवैप के आसपास एंट्री कर रहे हैं तो 25-30 पॉइंट से ज्यादा का स्टॉप लॉस किसी भी कंडीशन में हमें नहीं रखना चाहिए, क्योंकि अगर हम लोग वीवैप पे एंट्री कर रहे हैं और हमने स्टॉप लॉस 25-30 पॉइंट से ज्यादा का रखा तो इसका मतलब क्या है कि 25 पॉइंट का स्टॉप लॉस होने का मतलब हो गया कि हमारा ट्रेड रॉन्ग चला गया और डेटा मतलब यानी हमारा ट्रेड गलत हो गया, इसलिए वो 25-30 पॉइंट का स्टॉप लॉस हिट हो गया। एक्सपायरी वाले दिन हो सकता है कि 25-30 पॉइंट वैलिड ना हो कई बार, क्योंकि एक्सपायरी वाले दिन जो कॉन्ट्रैक्ट्स आप एट द मनी लेते हैं उसमें मूवमेंट निफ्टी के हिसाब से होती है। तो एक्सपायरी वाले दिन ये जो मेथड है ये वैलिड हो सकता है अगले वीक के लिए, यानी अगले वीक के कॉन्ट्रैक्ट्स अगर आप ट्रेड करेंगे तो वहां पे 25-30 पॉइंट का स्टॉप लॉस सही है। बट अगर करंट वीक कर रहे हैं तो करंट वीक में जैसे आज हम लोगों ने 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस रखा था, बट क्या हुआ वो 10 पैसे से वो हिट हो गई और फिर वापस उसके वो ऊपर की तरफ मूव कर गई कॉल ऑप्शन। तो एक्सपायरी वाले दिन अलग तरीके की मूव होती है, बट 25-30 पॉइंट का स्टॉप लॉस सफिशियंट है अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो। तो एक बार, अ, फिर से हम रिकैप करके आगे मूव करते हैं। रूल नंबर 1, 11:30 के बाद हमें ट्रेड करना है। रूल नंबर 2 हो गया, पीसीआर डेटा से आपने ट्रेंड आइडेंटिफाई कर लेना है क्या मार्केट का ट्रेंड है। रूल नंबर 3, वीवैप पे ही एंट्री करनी चाहिए। आप वीवैप पे एंट्री करेंगे तो आपको रिस्क कम होगा, रिवार्ड बेहतर होगा और at the money call option या पुट ऑप्शन में ट्रेड करना चाहिए। 30 से 40 पॉइंट के आसपास का टारगेट और 25 से 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस। अब हम नेक्स्ट स्लाइड में आते हैं और अब ये जो रूल्स अभी हमने डिस्कस किए इसके कुछ लिमिटेशंस हैं और उसको हम समझने के बाद फिर अब लाइव डेटा में चलेंगे अभी और उसको समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से वीवैप को हमें यूज करना है और कुछ दो चार दिन के डेटा को हम हिस्टोरिकल डेटा को स्टडी करेंगे। इस मॉडल के लिमिटेशंस क्या हैं? इसके जो नॉर्मल हिट रेशियो है वो 65 से अगर आप हिट रेशियो देखेंगे तो average hit ratio is approximately 65 to 70 percent, यानी आउट ऑफ 10 ट्रेड्स अगर आप 10 ट्रेड्स ले रहे हैं तो आपके करीब करीब 7 ट्रेड्स प्रॉफिटेबल होंगे और 3 ट्रेड्स लूजिंग होंगे, यानी 70% तक हिट रेशियो इसके आते हैं। यानी 22 ट्रेडिंग सेशन है तो 22 ट्रेडिंग सेशन में अगर आपका 70% भी हिट रेशियो आ रहा है तो नेट में आपको प्रॉफिट मिलना चाहिए। अभी विक्स जो है, विक्स अभी करीब 16-17 के आसपास है, विक्स वॉलेटिलिटी इंडेक्स। आने वाले समय में इलेक्शंस हैं, मार्च में भी रोल ओवर्स हुआ है, अप्रैल फिर मई में इलेक्शंस भी होंगे और विक्स अभी धीरे धीरे बढ़ रही है। ये 12-13 थी, 12 से 14-15 आई, अभी 16-17 आई, तो आप देख रहे हैं कि वॉलेटिलिटी बढ़ गई है मार्केट में। और जैसे जैसे हम इलेक्शंस की तरफ जाएंगे विक्स और बढ़ती जाएगी। विक्स पॉसिबली ये आ, मार्च में 25 हो जानी चाहिए, अभी 16-17 है, तो मार्च में वॉलेटिलिटी फरवरी के कंपैरिजन में ज़्यादा होगी। फिर अप्रैल में मुझे ऐसा लगता है कि विक्स 30 की रेंज में आ जाएगी, यानी मार्च से ज़्यादा वॉलेटिलिटी अप्रैल में होगी। और फिर इलेक्शंस पे डिपेंड करेगा, यानी जब भी इलेक्शंस के आसपास हम लोग आते हैं तो वॉलेटिलिटी बढ़ने लग जाती है, विक्स बढ़ने लग जाती है। तो जो ऑप्शंस के प्रीमियम है वो अभी महंगे होने लग जाएंगे, जो एट the money call या out of money call put के प्रीमियम्स काफी प्रीमियम्स महंगे होंगे। तो ये एक अपॉर्चुनिटी भी है हम ऑप्शन ट्रेडर्स के लिए, क्योंकि वॉलेटिलिटी होगी तो आपको अपॉर्चुनिटी भी मिलेगी। और बट इसमें क्या है कि आपको स्टॉप लॉस वाइड हो जाता है, क्योंकि विक्स के हिसाब से हमें स्टॉप लॉस को फिर रीडिफाइन करना होता है। जब विक्स कम है तो आप स्टॉप लॉस 20-25 पॉइंट का फॉलो कर सकते हैं, बट जब विक्स से 30 से ऊपर चली जाएगी तो फिर स्टॉप लॉस उस समय बड़ा स्टॉप लॉस हो जाएगा 30-35 पॉइंट का। तो ये इसमें बैक टेस्टिंग में हम लोगों ने ये देखा है कि जब विक्स 25 से ज़्यादा हो जाती है तो इसका हिट रेशियो कम हो जाता है। जो मॉडल हम लोग बात कर रहे हैं, जो जिस रूल्स के बारे में हम लोगों ने अभी बात करी, रूल 1 2 3 4 5, ये जो रूल्स हैं, जब विक्स 25-30 से ज़्यादा हो जाएगी तो इसकी एक्यूरेसी घट जाती है। तो हमें ये माइंड में रखना है कि जब इलेक्शंस के समय आ, आ, अगर विक्स 30-35 हो जाती है तो इसकी एक्यूरेसी कम हो सकती है।
कभी भी आ, कोई सडन मूवमेंट आ जाए पॉजिटिव न्यूज और नेगेटिव न्यूज के कारण, which is unknown event जो हमें पता नहीं है, तो उस समय डेटा अचानक से चेंज हो जाता है because unwinding of positions होती है। जो पोजीशंस मार्केट में बनी होती है वो बहुत तेजी से अनवाइंड होने लगती है और अनवाइंडिंग ऑफ पोजीशन के कारण पीसीआर की का डेटा चेंज होता है। अब वो अनवाइंडिंग का मतलब क्या होगा कि जो कॉल राइटर्स या पुट राइटर्स हैं या बायर्स हैं वो अपनी पोजीशंस लिक्विडेट करते हैं। अचानक से मार्केट गिरने लग गई तो जो पुट बायर्स है वो प्रॉफिट बुक करता है, पुट सेलर्स जो हैं वो अपनी पोजीशंस काटते हैं, तो वो पीसीआर चेंज होने लगता है। तो सडन न्यूज अगर कुछ नेगेटिव या पॉजिटिव आएगी तो पीसीआर उस समय अचानक से चेंज हो सकता है। बट अगर कोई नोन इवेंट है, नोन इवेंट का मतलब आपका बजट है या आरबीआई की पॉलिसी है, तो उस समय इसकी एक्यूरेसी ज्यादा होती है क्योंकि नोन इवेंट को एनालाइज करके पोजीशंस मार्केट में बनाई जाती है, तो नोन इवेंट में ये और अच्छे से काम करती है। अननोन इवेंट में डेटा में चेंजेस आ सकते हैं। एक और लिमिटेशन है, जब भी कभी गैप अप या गैप डाउन वन परसेंट से ज्यादा होती है, यानी अभी अगर बाईस हजार का मार्केट है तो 200 पॉइंट 220 पॉइंट से ऊपर या नीचे अगर गैप अप या गैप डाउन हो, जो रेयर होता है नॉर्मली 200, अब नॉर्मली अभी हम लोग 100 पॉइंट 70-80 पॉइंट का गैप अप या गैप डाउन देखते हैं, बट अगर ये गैप अप या गैप डाउन 200 पॉइंट से ऊपर का है तो उस दिन इसकी फिर रेलेवेंसी रेलेवेंसी कम हो जाती है। पीसीआर उस समय क्योंकि ओवरनाइट पोजीशंस पे ज्यादा रिएक्ट करता है तो उसकी एक्यूरेसी उस दिन कम हो जाती है। अब हम एक बार आ, आ, कुछ अब लाइव डेटा को समझते हैं। कल और आज हम दो दिन एनालाइज कर, करते हैं अभी लाइव डेटा को। अभी आ, आपके सामने मेरी वीवैप वाली स्क्रीन आ रही होगी। मैं आपको कल और आज ट्वेंटी एट्थ को लेके चलता हूँ। राहुल, मेरी स्क्रीन दिख रही है ये Reuters?
Yes sir, screen is visible sir.
Okay, अब देखिए मैंने ये आपके सामने अट्ठाईस तारीख का यानी कल का खोला है, प्राइस चार्ट है और इसे हम समझते हैं। अब नॉर्मली आप लोग देखते होंगे कि ये चार्ट्स मैं पोस्ट करता हूँ और मैं रॉयटर्स सॉफ्टवेयर है जिसे यूज कर रहा हूँ और रॉयटर्स से ये डेटा आपको दिखा रहा हूँ। पीसीआर का जो डेटा है, फर्स्ट हमारा रूल क्या है कि ट्रेड आफ्टर इलेवन, इलेवन, तो रूल नंबर वन, हमें ग्यारह बजे के बाद ट्रेड करना है। This is rule number one.
Now rule number two, rule number two क्या हो गया हमारा? रूल नंबर टू हो गया कि हमें ग्यारह बजे के बाद देखना है पीसीआर क्या है। तो 28 तारीख को, कल की जब हम बात कर रहे हैं, 28 तारीख को पीसीआर का डेटा 11 बजे के बाद क्या था? नेगेटिव। क्लियर? तो अब हमें ये हो गया कि हमें एक एक डायरेक्शन मिल गया भाई कि हमें किस साइड ट्रेड करना है। अभी सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है ट्रेडर्स के मन में कि उस वो कंफ्यूजन में होते हैं कि हमें कॉल लें कि पुट लें, कॉल लें कि पुट लें। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट है कि अपने माइंड को हमें क्लियर करना है कि मेरा डेस्टिनेशन क्या है। अगर हमें ये पता है कि मुझे इस डेस्टिनेशन तक जाना है और तो हम कैसे न कैसे करके उस डेस्टिनेशन तक पहुंच जाएंगे। बट अगर हमें ये कंफ्यूजन है कि हम इस रास्ते से जाएं कि इस रास्ते से जाएं, तो फिर उस केस में बड़ा डिफिकल्ट होता है कि हम अपने डेस्टिनेशन पे पहुंच पाएंगे या नहीं पहुंच पाएंगे। तो यहाँ पे प्राइमरी है कि आपको ये क्लियर होना चाहिए कि आज मार्केट में मुझे किस डायरेक्शन में ट्रेड करना है और उसके लिए आपको कोई ना कोई एक रूल फॉलो करना पड़ेगा। जब हम टेक्निकल एनालिसिस फॉलो करते हैं तो उसमें दिक्कत क्या आती है कि एक ग्रीन कैंडल बनती है तो लगता है कि मार्केट ऊपर की तरफ मूव करने वाली है, और जब रेड कैंडल बनती है तो लगता है नीचे की तरफ मूव करने वाली है। तो वो हर हर कैंडल के ग्रीन और रेड फॉर्मेशन या मार्केट की मूवमेंट के साथ साथ हमारी मेंटेलिटी चेंज होते जाती है कि मार्केट में क्या डायरेक्शन आने वाला है। तो वो वो बेसिकली हमें कंफ्यूज करती है। बट जो पीसीआर का जो डेटा है वो आपको फैक्ट्स दिखाता है और एक डायरेक्शन में आपको व्यू देता है कि मुझे किस डायरेक्शन में ट्रेड करना है। यानी फॉर एग्जांपल जैसे कल की हम बात कर रहे हैं, रूल टू ये बोल रहा था पीसीआर का डेटा नेगेटिव है। अब हमें रूल थ्री पे फोकस करना है, यानी रूल टू से मेरा क्लियर हो गया कि मुझे पुट लेना है, डेटा नेगेटिव है तो यानी मुझे पुट लेना है। ये यानी डेस्टिनेशन हमारा रास्ता क्लियर है और destination is put. Now rule three है कि कब लेना है, हमें लेना है जब वी वैप के आसपास आ जाए तब लेना है। और वी वैप का मतलब हो गया वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस। और वॉल्यूम वेटेड एवरेज प्राइस अगर आपके पास चार्ट्स नहीं है, आपके पास ग्राफ्स नहीं है, तो आप अपने trading प्लेटफॉर्म पे मार्केट की trading एवरेज देख सकते हैं, जो मार्केट की trading एवरेज पूरे दिन की उस समय से चल रही है, उसके आसपास हमें एंट्री करनी है। अब ये मौका मार्केट ने यहाँ पे दिया, ये इसका जो डिस्टेंस देखेंगे ये अप्रोक्सीमेटली करीब पंद्रह पॉइंट का डिस्टेंस था यहाँ पे, ये यानी मार्केट ने हमें इस लेवल पे एक मौका दिया था कि हम पुट ऑप्शंस ले पाए कल पूरे दिन में। और यहाँ पे जो पुट ऑप्शंस करीब करीब अगर आप देखेंगे तो बाईस हजार पचास की पुट ऑप्शन, हाँ बाईस हजार पचास की पुट ऑप्शन करीब करीब यहाँ फिफ्टी रुपीज के आसपास थी, बाईस हजार पचास की, और फिर ये पुट बढ़ के एक सौ पचास के आसपास हो गई थी। ये कल प्राइस मैंने देखा था कि इस तरीके से ये मूव कर रही है। तो बेसिकली रूल थ्री हो गया और रूल फोर हम लोगों ने ये डिस्कस किया था कि जब भी हमें तीस से चालीस पॉइंट का प्रॉफिट मिले तो हमें बुक कर लेना है। और रूल फाइव हो गया कि आपको स्टॉप लॉस इस लेवल पे अगर आप एंट्री करते हैं तो आपको पच्चीस पॉइंट का ऑप्शंस में रखना है। तो ये क्लियर हुआ होगा कल के ग्राफ से हमें कि रूल वन ग्यारह बजे के बाद, रूल टू ये बोलता है कि पीसीआर का डेटा से हमें क्या करना है, रूल थ्री हमें एंट्री वीवैप पे करनी है। अब इसी रूल को हम और प्रीवियस डेज में एक बार देखते हैं सो that हमें आइडिया लगे कि किस तरीके से हमें काम करना चाहिए। अब मैं आपको एक बार आज का डेटा पे हम लोग स्टडी करते हैं। अब आज का डेटा में रूल नंबर वन ये बोलता है कि ग्यारह बजे के बाद हमें देखना है। ग्यारह बजे के बाद पीसीआर का डेटा, निफ्टी, निफ्टी का data, Nifty it was negative, minus में था पीसीआर। और एक और जो मैंने बात करी थी बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी का डेटा को भी ध्यान में रखना चाहिए क्योंकि बैंक निफ्टी में जो H D F C bank, I C I C I bank, Kotak bank और आपका ये चार बैंक्स हैं, एस बी आई है और, और ये इन सब का वेटेज निफ्टी में करीब करीब पैंतीस चालीस परसेंट निफ्टी में इनका वेटेज है। दस परसेंट रिलायंस का वेटेज हो गया, तो बैंकिंग और रिलायंस मिला के पचास परसेंट, IT का वेटेज हो गया आपको करीब बीस बाईस परसेंट, तो हो गया ये सत्तर परसेंट, और बाकी जितने बच गए वो सारे मिला के तीस परसेंट हो गई। तो निफ्टी में, निफ्टी का मेजोरिटी जो निफ्टी मूव करती है उसमें एक तो रिलायंस हो गया, बैंक निफ्टी हो गई और IT हो गई। ये तीन निफ्टी के मेन कंपोनेंट्स हैं जो निफ्टी को पूरा मूव करके चलते हैं।
तो हमें ये ध्यान रखना है कि आइदर बैंक निफ्टी या निफ्टी IT, अगर इन दोनों में से कोई ना कोई स्ट्रांग है तो निफ्टी में ज्यादा वीकनेस नहीं आएगी। अगर बैंक निफ्टी स्ट्रांग है तो निफ्टी ज्यादा स्ट्रांग है, IT strong है और बैंक निफ्टी वीक है तो इसका मतलब बैंक निफ्टी साइडवेज होगी बट वीक नहीं होगी, क्योंकि IT is supporting the Nifty और IT में टीसीएस और इन्फोसिस इन दोनों का वेटेज निफ्टी में काफी है। तो इस तरीके से थोड़ा कंपोनेंट्स की एनालिसिस भी अगर आप करेंगे तो आपको ज्यादा वैल्यू ऐड करेगी, कॉन्फिडेंस देगी trading में। तो यहाँ पे जैसे आज बैंकिंग का डेटा में पॉजिटिव था, तो अब हम लोग ये देख रहे थे और अंडरटोन ओवरऑल आप देखेंगे तो ये, ये वीवैप था, यहाँ से एक बाउंस आया, फिर ये शार्प, क्योंकि मंथली एक्सपायरी थी, शार्प मूवमेंट हो रही थी आज मार्केट में, बट अंडरटोन ओवरऑल यहाँ से फिर एक ये बाउंस, फिर ये एक बाउंस था। आज हम लोगों ने इस लेवल पे पुट ली थी, सॉरी कॉल ऑप्शन ली थी यहाँ पे, and we got stopped out here, और उसके बाद फिर ये इस तरीके से मूव आउट हुआ ये। तो अगर आप देखेंगे तो ये वीवैप के नीचे आज गई है मार्केट और सडन मूवमेंट आ रही थी। स्टॉप लॉस अगर थोड़ा सा वाइड स्टॉप लॉस होता तो आपको कॉल्स में स्टॉप्ड आउट नहीं होते, हर बार प्रॉफिट मिलता। बट यह है कि अंडरटोन ओवरऑल आप देख सकते हैं कि वीवैप ये जो ब्लू लाइन है, this is average line, और यहाँ से बार बार मार्केट में बाउंस मिल रहा था। और निफ्टी का पीसीआर फ्लैट था, अगर ये पॉजिटिव होता तो ज्यादा अच्छा होता, बट आज का जो डेटा था निफ्टी का PCR flat to slightly negative और बैंक निफ्टी का डेटा पॉजिटिव था। तो एक बार बैंक निफ्टी को हम लोग देखते हैं कि बैंक निफ्टी में किस तरीके से मूवमेंट हो रही थी। Let's see the Bank Nifty. अब मैंने आपके सामने सेम चार्ट बैंक निफ्टी का खोला है। ये बेसिकली मैं ये, अ, कोशिश कर रहा हूँ कि आपको, उम, क्लियर हो कि किस तरीके से हमें ट्रेड करना चाहिए। अब इसमें 11 बजे के बाद हम एनालाइज करते हैं। 11 बजे के बाद ये देखिए साइडवेज मोमेंटम है यहाँ पे पूरा। इस लेवल के आसपास पीसीआर का डेटा, मोटा मोटी एवरेज बैंक निफ्टी का पीसीआर का डेटा पॉजिटिव था, और फिर ये, ये बैंक निफ्टी में ये मूव वीवैप से ऊपर आई, फिर यहाँ पे एक बार वीवैप पे लास्ट में आया, फिर मार्केट बाउंस किया। एक ये भी मूव थी करीब करीब अप्रोक्सीमेटली अराउंड वीवैप।
Now Learning यहाँ पे ये है कि अगर हम वीवैप पे एंट्री नहीं करते हैं, सपोज हम यहाँ पे एंट्री करते हैं this point, या हम ब्रेकआउट्स पे एंट्री करते हैं। अभी क्या है, ब्रेकआउट्स पहले काम करते थे, आज से जब वीकली एक्सपायरीज नहीं थी तो ब्रेकआउट बहुत अच्छे काम करते थे, बट जब से वीकली एक्सपायरीज आई हैं और जब से हर दिन एक्सपायरीज हो गई हैं, mostly breakout in index fails. Option trading कभी भी आप ब्रेकआउट्स पे ट्रेड नहीं कर सकते। ब्रेकआउट्स या breakdown is only to trap. तो ब्रेकआउट एंड ब्रेकडाउन्स पे कभी भी इंडेक्स ऑप्शंस किसी भी प्रोडक्ट की ट्रेड नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो आपको ट्रैप करेंगी। आपको हमेशा रिट्रेसमेंट्स पे या फिर अराउंड वीवैप पे ही ट्रेड करना चाहिए। आप कोई भी ब्रेकआउट्स आज देखिए, ये ब्रेकआउट हुआ, सस्टेन नहीं किया, और मार्केट वापस ब्रेकडाउन हुआ, सस्टेन नहीं किया, और फिर ये इस तरीके से मूवमेंट है। तो हमेशा हमें ध्यान ये रखना है कि ये जो एवरेजेस है इसके आसपास ही एंट्री अगर आप करेंगे तो आपको प्रॉफिट मिलने के चांसेस बहुत अच्छे बनेंगे। तो इस तरीके से हिस्टोरिकल जो पीसीआर का डेटा है वो जो हमारे इंडेक्स trading के जो पीसीआर डेटा चैनल है वहाँ पे डेटा अवेलेबल है। लास्ट डेढ़ दो साल का डेटा अवेलेबल है और आप उस डेटा में जा कर के बैक टेस्ट भी कर सकते हैं। सारा डेटा जैसे मैं अभी आपको दिखा देता हूँ, तो उस डेटा में जाके आप बैक टेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं बात कर रहा हूँ इस चैनल की पीसीआर डेटा अपडेट, इसमें अगर आप हिस्टोरिकल डेटा देखेंगे तो करीब करीब previous more than one year का डेटा अवेलेबल है। तो इसी तरीके से आप एक एक्सेल शीट में जो रूल्स मैंने अभी बताया इसे आप बैक टेस्ट कर सकते हैं। आप महीने, दो महीने, तीन महीने जब आप बैक टेस्ट करेंगे तो आपको आइडिया लग जाएगा कि क्या एक्यूरेसी है और कितना प्रॉफिट हमें इस मेथड पे मिल रहा है। तो इस, इस डेटा को आप बैक टेस्ट कर सकते हैं। बैक टेस्ट करने का सिंपल तरीका जो अभी मैंने अभी डिस्कस किया कि किस तरीके से हमें बैक टेस्ट करना है, तो ये डेटा के ऊपर हम कर सकते हैं। जैसे और प्रीवियस फ्राइडे का एक बार देखते हैं। प्रीवियस फ्राइडे को पॉजिटिव मूव थी मार्केट में या नेगेटिव बन था प्रीवियस फ्राइडे, ये देखिए, ये प्रीवियस फ्राइडे का पीसीआर का डेटा, पीसीआर का डेटा एक बार प्रीवियस फ्राइडे का हम निकाल लेते हैं और फिर आप देखिए यहाँ पे किस तरीके से मूवमेंट हो रही थी। पीसीआर का डेटा शायद नेगेटिव था प्रीवियस फ्राइडे को, और अभी हम वो डेटा चेक कर लेंगे उससे। आ, ये हम देख पा रहे हैं कि पीसीआर का डेटा, पीसीआर का डेटा सपोज ये मैं बात कर रहा हूँ तेईस फरवरी की, नेगेटिव है, नेगेटिव है। ग्यारह बजे के बाद मुझे ट्रेड लेना है और डेटा नेगेटिव है तो ग्यारह बजे के बाद सपोज ये ये मूव आपकी मिस हो गई, फॉर एग्जांपल ये मूव मिस हो गई, फिर हमें ये वीवैप पे ट्रेड मिला और फिर देखिए this was the sudden fall. अब प्रॉब्लम ये आती है कि ब्रेकडाउन्स में अगर हमने सपोज यहाँ पे ट्रेड एंट्री कर ली, अगर मैंने यहाँ पे पुट खरीद लिया, सपोज मैंने यहाँ पे पुट खरीद लिया चार्ट्स को देख के, तो ये लेवल आते आते क्या होगा, I will get stop loss hit, stop loss hit. तो फिर फिर उस समय प्रॉब्लम हमें ये आती है कि हम पीसीआर डेटा को फॉलो कर रहे हैं, पीसीआर डेटा के साथ ट्रेड कर रहे हैं, but still I am losing money because the problem, उसमें मेन प्रॉब्लम क्या है कि आपकी जो एंट्री है वो वीवैप पे नहीं हो रही है। तो अब as a PCR based trader हमें क्या करना होगा कि ये लेवल पे एंट्री हमें नहीं करनी है। This is a wrong entry point, this is a wrong entry point, ये भी रॉन्ग एंट्री पॉइंट है, ये भी रॉन्ग एंट्री पॉइंट है, this is a right entry point. ये देखिए वीवैप के आसपास आई और आप पुट खरीदते हैं तो यहाँ पे आपको फॉल आता है। अब तेईस तारीख का एक बार हम डेटा चेक कर लेते हैं कि पीसीआर क्या था। अभी मैंने वीवैप के ग्राफ को देख के समझा कि ये डेटा नेगेटिव होगा, बट एक बार हम डेटा को चेक करते हैं तेईस तारीख को, चलते हैं ट्वेंटी थर्ड, इस एक मिनट हम ये ध्यान रखेंगे ट्वेंटी वन फरवरी को डेटा पॉजिटिव है। अभी हम चेक करेंगे ट्वेंटी वन फरवरी को क्या हुआ, और हम आते हैं ट्वेंटी थर्ड को, twenty third, twenty third, twenty second, twenty second, ये देखिए ट्वेंटी थर्ड, हाँ ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन का डेटा वन ट्वेंटी वन फरवरी के बाद टू डेटा के डेट्स में कुछ एक्सपायरी है, वीकली एक्सपायरी बाईस फरवरी। जो भी डेटा मुझे अभी नहीं मिल रहा है, बट ट्वेंटी थर्ड को एक बार आप देख लीजिएगा डेटा क्या बन रहा है। बट it was, अगर अगर पीसीआर का डेटा नेगेटिव होगा तो इस तरीके से हमें ट्वेंटी थर्ड को मूव मिली। तो अब हम वापस से आ, अपने रूल्स में आते हैं और फिर हम क्वेश्चन आंसर सेशन में चलेंगे। तो बेसिकली क्या है कि हमें ये इन सिंपल पांच रूल्स को फॉलो करते हुए trading करनी है। और मैं आपको अब वापस से पीपीटी में लेके चलता हूँ। अब ये पीपीटी दोबारा से, तो बेसिकली क्या है, हम ये पांच रूल्स के बारे में बात कर रहे थे। trading अपनी जितनी सिंपल हो उतना ट्रेड डिसीजन लेना आसान होता है। जितना कॉम्प्लेक्स हम उसे करेंगे अलग अलग इंडिकेटर्स लगा करके, उतनी ज्यादा डिसीजन मेकिंग में दिक्कत आती है। बड़ा सिंपल ये रूल्स हैं जो मार्केट में काम कर रही है और इस रूल्स के ऊपर हम हर दिन काम कर रहे हैं, हर दिन हम पोल्स भी देख रहे हैं। जो रूल्स को फॉलो कर रहे हैं वो प्रॉफिट बना पा रहे हैं, जो रूल्स को फॉलो नहीं कर रहे हैं वो वो प्रॉफिट नहीं बना पा रहे हैं। तो बेसिकली ये रूल को हमें डिसिप्लिन से फॉलो करना होगा और इस रूल्स में सिंपल साढ़े ग्यारह के बाद ट्रेड लेना है, पीसीआर डेटा से ट्रेंड आइडेंटिफाई करना है, वीवैप के आसपास हमें लेनी है ट्रेड और तीस से चालीस पॉइंट का ट्रेड टारगेट होगा। काफी क्लियर एंड सिंपल रूल्स हैं। इसके अलावा हाँ, ये जो डेटा का ग्राफ है ये काफी इंपॉर्टेंट है। जो पीसीआर रेशियो है उसके ग्राफ को भी आप देख सकते हैं कि पीसीआर रेशियो हर पांच मिनट और पंद्रह मिनट में किस तरीके से उसके ग्राफ्स मूव कर रहे हैं। जैसे नॉर्मली हम लोग क्या करते हैं, हम लोग प्राइस के ग्राफ को देखते हैं, बट यहाँ पे जो मैं बात कर रहा हूँ वो मैं बात कर रहा हूँ पीसीआर के डेटा ग्राफ को या या पीसीआर के जो डेटा की वैल्यूज हैं उस वो किस तरीके से मूव कर रही हैं। ये जैसे आज का डेटा है, निफ्टी का जो डेटा था वो बहुत रैंडम डेटा था। रैंडम का मतलब इस तरीके से पीसीआर मूव कर रही थी। तो आज के दिन को आप बोलेंगे कि पीसीआर का डेटा आज उतना सक्सेसफुल नहीं था। तो अगर आप 10 में से 7 trading सेशन में मानो तो आज अगर हम बोलेंगे तो पीसीआर के हिसाब से it was a losing trading day, क्योंकि निफ्टी का पीसीआर बहुत रैंडम था और बैंक निफ्टी का पीसीआर जाके पॉजिटिव हुआ। कल का अगर आप बात करेंगे कल के लिए तो it was a perfect day to make profit on the basis of PCR. आज आप अगर छोटा लॉस करते कल बड़ा प्रॉफिट करते। तो इस तरीके से जैसे आज का डेटा काफी रैंडम था, और अगर मैं प्रीवियस डेटा के बारे में बात करूं, जैसे आ, आ, जैसे ये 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 और किसी trading सेशन का डेटा है, आप इसमें देख सकते हैं कि जो डेटा की फॉर्मेशन है, ये मैं बात कर रहा हूँ पीसीआर डेटा की जो फॉर्मेशन है वो क्लियर कट अप ट्रेंड में है। ये ये डेटा का बॉटम है, डेटा का बॉटम है। आप एक ट्रेंड लाइन प्लॉट कर सकते हैं पीसीआर डेटा पे, आप एक चैनल प्लॉट कर सकते हैं, ये अप ट्रेंड है डेटा का। तो इस तरीके का अगर डेटा मिल रहा है तो वो काफी स्ट्रॉन्ग सिग्नल होती हैं, और अगर वो वीवैप के आसपास आपको मिलता है तो काफी स्ट्रॉन्ग बाइंग देखने को मिलेगी। अगर कभी-कभी इस तरीके का डेटा है और वीवैप से दूर भी है, थोड़ा सा, ज्यादा नहीं थोड़ा दूर है, तो भी आप एंट्री कर सकते हैं, क्योंकि डेटा में स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा है। तो ये डेटा की के ट्रेंड को भी हमें देखना चाहिए। जैसे ये ये और किसी trading सेशन का डेटा है जो मैं आपके सामने लेकर के आया हूँ। इसमें हम देख पा रहे हैं कि ये डेटा नेगेटिव था, निफ्टी का डेटा भी नेगेटिव है, this is a Nifty PCR, और ये बैंक निफ्टी का पीसीआर ज्यादा नेगेटिव है। ये जीरो लाइन हो गई और ये जीरो है। तो यहाँ से अब इससे आपको अगर सपोज आप if you are a bank Nifty trader, कई बार क्या होता है कि निफ्टी में ट्रेड करूं या बैंक निफ्टी में ट्रेड करूं, दोनों वीक है, बट कौन ज्यादा वीक है, तो आप इस डेटा से पकड़ सकते हैं, क्योंकि जो जीरो से डिफरेंस है वैल्यू का, ये बैंक निफ्टी का ज्यादा है और निफ्टी का कम है। तो इसका मतलब मार्केट को जो पुल डाउन करेगी वो बैंक निफ्टी पुल डाउन करेगी निफ्टी को। कई बार क्या होगा कि आ, हो सकता है निफ्टी का डेटा स्ट्रॉन्ग साइड में, कई बार क्या है निफ्टी का डेटा स्ट्रॉन्ग होगा, बैंक निफ्टी का डेटा कम स्ट्रॉन्ग होगा। कई बार हम लोग देखते हैं कि निफ्टी बढ़ जाती है सौ पॉइंट, बैंक निफ्टी फ्लैट होती है। तो वो आप, आप पीसीआर के डेटा को देख करके पकड़ सकते हैं कि which is stronger between Nifty and bank Nifty.
कभी कभी ऐसा क्यों होता है कि निफ्टी 100 पॉइंट बढ़ गई, बैंक निफ्टी नहीं बढ़ी? It is only because of Reliance and IT stocks. अब जैसे निफ्टी में 100% अगर आप देखें तो 10% हो गया रिलायंस और IT stocks हो गए 30-40% और फिर बैंकिंग हो गए 30%। तो सपोज रिलायंस ऊपर जा रहा है, IT stocks ऊपर जा रहा है और बैंक निफ्टी नीचे जा रही है, तो क्या होगा, Nifty will go up and up, Nifty move करती रहेगी और बैंक निफ्टी नहीं मूव करेगी। तो इसलिए ये इम्बैलेंस क्रिएट हो जाती है कई बार। तो हमें ये पीसीआर का डेटा से आप ये पकड़ सकते हैं कि हमें बेसिकली निफ्टी में ज्यादा स्ट्रेंथ है या बैंक निफ्टी में ज्यादा स्ट्रेंथ है, और वो उसके वैल्यू के स्लोप को देख करके पकड़ा जा सकता है। अब जैसे आ, हम एक्सेल से एक बार फॉर्मूला से समझ लेते हैं कैसे हम लोग पीसीआर कैलकुलेट करते हैं। आ, फिर हम मैं आपके सामने एक्सेल लेकर के आ रहा हूँ। एक्सेल एक इम्बैलेंस और बैलेंस पीसीआर के बारे में हम बात कर लेते हैं, फिर हम क्वेश्चन आंसर सेशन में चलेंगे कि बैलेंस पीसीआर क्या होता है और इम्बैलेंस पीसीआर क्या होता है। सपोज कीजिए पीसीआर की हम कैलकुलेशन देख रहे हैं, ये कैलकुलेट कैसे होती है। कॉल्स सीओआई यानी कॉल्स का चेंज इन ओपन इंटरेस्ट का सीओआई, पुट्स का चेंज इन ओपन इंटरेस्ट। हमारे लिए एक, एक तो होता है ओपन इंटरेस्ट और एक होता है चेंज इन ओपन इंटरेस्ट। तो अगर हम इंट्राडे ट्रेड कर रहे हैं तो हमारे लिए चेंज इन ओपन इंटरेस्ट ज्यादा रिलेवेंट है कंपेयर टू ओपन इंटरेस्ट, क्योंकि ओपन इंटरेस्ट हमारे गोडाउन में जो पड़ा हुआ माल है वो है, और चेंज इन ओपन इंटरेस्ट आज जो नया माल मार्केट में चल रहा है वो है, यानी आज जो नई खरीद बिक्री हुई है that is change in open interest. और आउटस्टैंडिंग ओपन इंटरेस्ट हो गया जो कल तक पोजीशंस पड़ी हुई है तो वो आउटस्टैंडिंग ओपन इंटरेस्ट हो गया। नॉर्मली रिटेल ट्रेडर का आउटस्टैंडिंग ओपन इंटरेस्ट वही होता है जो लॉस वाला होता है, और प्रॉफिट वाला outstanding open interest generally retailers का कैरी नहीं होता है क्योंकि वो प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। तो हमारे लिए as a intraday trader change in open interest is more relevant compare to outstanding open interest. Outstanding open interest उनके लिए रेलेवेंट है जो एक वीक का व्यू लेकर के ट्रेड कर रहे हैं और जो वीकली पोजीशंस क्रिएट करते हैं, बट जो इंट्राडे ट्रेडर है उनके लिए change in open interest relevant है।
अब सपोज कीजिए कॉल्स का चेंज इन ओपन इंटरेस्ट है दस लाख, दस लाख। अब हमें ये कौन-कौन सी स्ट्राइक देखनी चाहिए, ये कौन-कौन सी स्ट्राइक देखनी चाहिए। अभी हम पीसीआर निकाल रहे हैं। अब मैं आपको स्ट्राइक के साथ लेके चलता हूँ। सपोज कीजिए बाईस हजार है, ये मेरी एट द मनी है, एट द मनी हो गई बाईस हजार। तो मोस्ट रेलेवेंट is बाईस हजार पचास, यानी कि इससे पचास पॉइंट, इससे पचास पॉइंट ऊपर और इस स्ट्राइक से पचास पॉइंट नीचे। ये ही हमारे लिए ये सेंटर स्ट्राइक हो गई स्पॉट लेवल। ये स्पॉट लेवल से आप लीजिए, फ्यूचर से नहीं। पचास पॉइंट ऊपर, पचास पॉइंट नीचे। और ज्यादा अगर आपको देखना है तो और पचास पॉइंट ऊपर हम मैक्सिमम ले सकते हैं अगर प्रीमियम है तो। अगर प्रीमियम नहीं है तो वो रेलेवेंट नहीं है। अगर प्रीमियम है, अगर इसमें सपोज कीजिए बीस रुपए से ज्यादा प्रीमियम है, ट्वेंटी रुपीज से ज्यादा है, तभी ये स्ट्राइक रेलेवेंट है, अदरवाइज ये दोनों स्ट्राइक्स रेलेवेंट नहीं है। सपोज मैं मान रहा हूं कि स्ट्राइक्स में प्रीमियम है, इसका ओपन इंटरेस्ट इज बारह लाख, बारह लाख फॉर एग्जाम्पल, और पुट्स में पुट्स का open interest is twenty lakhs, twenty lakhs. तो मेरा पीसीआर रेशियो कितना आएगा? PCR ratio, PCR will be put change in open interest divided by calls change in open interest. ये गलत हो गया, ये बीस, बीस लाख, one point six seven which is greater than one. इसे हम क्या बोलेंगे? इसे हम बोलेंगे imbalance PCR, M B A, imbalance PCR. ये एट द मनी का जो पीसीआर है इम्बैलेंस है, और पुट्स में पोजीशन बीस लाख है, कॉल्स में बारह लाख है, यानी मार्केट की पॉसिबिलिटी क्या है? मार्केट की पॉसिबिलिटी है कि निफ्टी अप जाएगी। चांसेस ये है कि निफ्टी अप जा सकती है पीसीआर में इस तरीके का, अगर पीसीआर का डेटा मुझे दिख रहा है तो। सपोज कीजिए ये बारह लाख है और ये होता तेरह लाख, तेरह लाख, तो ये पीसीआर क्या है वन पॉइंट जीरो एट। तो इसे हम क्या बोलेंगे? इसे हम बोलेंगे B A L balance PCR, balance PCR. अगर इस तरीके का सिचुएशन है तो मार्केट में चांसेस क्या है? मार्केट में चांसेस है मार्केट साइडवेज होगी, कोई क्लू नहीं है क्योंकि ये डेटा चेंज कभी भी हो सकते हैं। ये बारह लाख, ये तेरह लाख है, हो सकता है थोड़ी देर में ये बारह, ये, ये बारह लाख हो जाए, बराबर हो जाए। हो सकता है थोड़ी देर में ये दस, क्योंकि मार्केट में पोजीशन चल रही है, दस लाख हो जाए, तो लेस देन वन हो सकती है। तो जब भी कभी इस तरीके की सिचुएशन हो, बैलेंस सिचुएशन हो, तो उस समय हमें ट्रेड नहीं लेना चाहिए, हमें वेट एंड वॉच करके देखना चाहिए कि इम्बैलेंस क्रिएट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ये तो मैंने बात करी एट द मनी की। अब सपोज कीजिए पचास पॉइंट ऊपर वाले में पंद्रह लाख है, पंद्रह लाख है और यहाँ पे पच्चीस लाख है, पच्चीस लाख है, और इसमें इन द मनी में आठ लाख है, आठ लाख है और इन द मनी में पच्चीस तीस लाख है आउट ऑफ मनी में, ठीक है। तो आपको पीसीआर कैसे निकालना चाहिए? पीसीआर ये ज्यादा वैलिड निकलेगी, पीसीआर ये ये सम और इसका सम और फिर this put COI divided by call COI, तो 1.94 ये कंप्लीट इम्बैलेंस हो गई, यानी कि इम्बैलेंस इम इम्बैलेंस पीसीआर है। हमें क्या करना है, हमें जैसे ही मौका मिले हमें क्या खरीदना है, हमें कॉल ऑप्शन लेना है और पुट को छूना भी नहीं है। हमें कॉल ऑप्शन लेना है और हमें पुट को गलती से भी नहीं छूना है। ये जो मेथड है, ये मेथड को आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको 70-80% एक्यूरेसी मिलती है। बट यही है कि पीसीआर में इम्बैलेंस होना चाहिए। अगर सपोज कीजिए ये वाला होता, इस तरीके से होती है बैलेंस, ये 1.45 अभी भी मैं बोल रहा हूँ ये थोड़ा इम्बैलेंस है, बट अगर ये ये इस तरीके से होता पैंतीस पैंतीस लाख, तो ये 1.1 हो गया। ये इस तरीके से अगर पीसीआर होती मेरी तो इसे हम बैलेंस बोलेंगे। बैलेंस्ड बैलेंस पीसीआर को हमें अवॉइड करना है, फिर ये आपको चेंज होने का रिस्क है। तो ये सिंपल कैलकुलेशन है पीसीआर की। और ये जो 35 लाख या 62 लाख इतना बड़ा हम ओपन इंटरेस्ट देखते हैं, इसको क्रिएट करने में आप कैलकुलेट मैनुअली नहीं कर पाएंगे, कैलकुलेटर से भी कैलकुलेट होने में वो नहीं कर पाता है कि कितनी कैपिटल लगती है, क्योंकि पंद्रह लाख शेयर, पंद्रह लाख शेयर डिवाइडेड बाई से नॉर्मली एक स्ट्राइक पे एक्सपायरी वाली दिन आप देखेंगे तो 60-70 लाख शेयर का ओपन इंटरेस्ट होता है। तो अगर 35 लाख शेयर डिवाइडेड बाई 50 यानी कितने लॉट्स हो गए, ये लॉट्स हो गए दो सत्ताईस, नहीं ये हो गए करीब सत्तर सत्तर हजार लॉट्स, सत्तर हजार लॉट्स इंटू दो लाख, सत्तर हजार लॉट्स इंटू दो लाख, ये इतनी कैपिटल लगती है। तो ये कैपिटल डिप्लॉयमेंट इसमें होने के कारण ही हम देख पा रहे हैं कि ये मेथड काम कर रहा है। तो इस तरीके से पीसीआर कैलकुलेट होता है। अगर पीसीआर सपोज लेस देन वन है, यानी कि तीस, ये ये इस तरीके से पीसीआर है, पॉइंट एट फाइव पीसीआर अगर है, तो इसका मतलब हमें क्या करना है, वीवैप के आसपास पुट खरीदना है। और ये जो ओपन इंटरेस्ट है ये कम से कम एक साइड में 40-50 लाख का open interest at the money में होना चाहिए, तभी ये मेथड काम करेगा। जैसे क्या होता है, कई बार सुबह सुबह 10 बजे आप डेटा चेक कर रहे हैं और 10 बजे आपको पीसीआर इम्बैलेंस दिखा, 10 बजे आपको डेटा ये दिखा कि यहाँ पे 10,000 है फॉर एग्जाम्पल और यहाँ पे 50,000 है, ठीक है, यहाँ पे भी 10,000 है और यहाँ पे 50,000 है। एक काफी यूजफुल एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ, जो प्रैक्टिकली हमें दिक्कत आती है वो ये है, ये 10,000 और ये 50,000, ये 50,000 और ये, ये 500, ठीक है, और ये सपोज कीजिए 1,000 और ये 5,000। अब आप देखिए आपका पीसीआर कितना आ रहा है, 9 आ रहा है, मगर पीसीआर 9 आ रहा है तो हमारे मन में ये आएगा कि 9 पीसीआर पे भी हमने अगर कॉल खरीदी तो हमें लॉस क्यों हुआ? बिकॉज द रीजन इज ये जो कॉल्स का सीओआई है वो केवल 11,500 है और पुट्स का सीओआई केवल 1 लाख है, तो ये नंबर ऑफ शेयर्स जो ओपन इंटरेस्ट में चेंजेस हुए हैं ये कम है। अब ये मैं अभी डिस्कस इस आज के वेबिनार में इसलिए कर रहा हूं कि अब हम इलेक्शंस की तरफ मूव करने वाले हैं, तो ये सिचुएशन आपको दिखेगी आने वाले समय में। जैसे जैसे वॉलेटिलिटी बढ़ेगी वैसे वैसे ऑप्शन राइटर्स, ऑप्शन की जो ऑप्शन राइटर्स मार्केट से हट जाएंगे। जब विक्स ज्यादा होती है तो ऑप्शन जो राइटर्स होते हैं वो ऑप्शंस की पोजीशंस नहीं बनाते हैं बिकॉज ऑफ रिस्क। प्रीमियम्स बढ़ जाएंगे और आपको आउटस्टैंडिंग ओपन इंटरेस्ट जो है वो कम होने लग जाएगा मार्केट में। ओपन इंटरेस्ट कम होगा तो पीसीआर में इस तरीके की सिचुएशन हमें देखने को मिल सकती है, यानी पीसीआर 9 से तुरंत माइनस में भी आ सकता है, यानी नेगेटिव भी आ सकता है। दिस ये इसलिए होता है क्योंकि आउटस्टैंडिंग ओपन इंटरेस्ट की पोजीशंस कम है। तो हमें ये भी ध्यान रखना है, केवल रेशियो पे हमें फोकस नहीं करना है, हमें ये ध्यान रखना है कि जो सीओआई की क्वांटिटी है वो कम से कम एक साइड में 25-30 लाख से ज्यादा हो। अगर सीओआई तीनों स्ट्राइक्स को मिला करके 25-30 लाख से कम है तो इसका मतलब जरा सी मार्केट डल है, मार्केट में वॉल्यूम्स नहीं है। जब तक वॉल्यूम्स नहीं होंगे तब तक पीसीआर की एक्यूरेसी आपको नहीं मिलेगी। तो ये सब फैक्टर्स हैं जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से हम लोग सीख सकते हैं और इन चीजों को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। अब हम क्वेश्चन आंसर सेशन में चलते हैं। होप आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुए होंगे, रूल्स भी समझ में आए होंगे किस तरीके से हमें रूल्स को फॉलो करना है। इसमें डिसिप्लिन चाहिए। कई बार क्या होता है कि एंट्री छूट जाती है, मार्केट ऊपर जा रही है जा रही है, लग रहा है कि हमें एंट्री नहीं मिलेगी, बट वो एंट्री देता है वीवैप के आसपास। और जनरली एक और पॉइंट मैं हाईलाइट करूंगा, जनरली ट्यूसडे को, ट्यूसडे को स्टॉप लॉस हंटिंग मार्केट में देखी जाती है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि फ्राइडे को एक्सपायरी चालू होती है, तो फ्राइडे को नॉर्मली टाइम वैल्यू डिके होती है, यानी फ्राइडे को प्रीमियम बहुत ज्यादा होते हैं तो कॉल पुट दोनों का वैल्यू डिके होता है। फ्राइडे को ऑप्शन बायर को अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती।
जो भी पोजीशंस फ्राइडे को बनी, ट्यूसडे को, मंडे बनी, ट्यूसडे को क्या मार्केट में एक तरीके का जिगजैग मूवमेंट आएगा, जनरली होता है, क्योंकि वेडनेसडे और Thursday is the expiry day, Wednesday और थर्सडे एक्सपायरी की तरफ मूव करते हैं, तो ट्यूसडे को आपको निफ्टी में वॉलेटिलिटी देखने को मिलती है। तो ट्यूसडे को हमेशा हमें ट्रेड लेना चाहिए वन एक बजे के बाद, क्योंकि जो भी स्टॉप लॉस हंटिंग होगी वो एक बजे के पहले हो चुकी होती है। तो एक बजे के बाद अगर आप ट्यूसडे को लेंगे तो आपको विनिंग प्रोबेबिलिटी ज्यादा मिलेगी। तो हमें यह ध्यान रखना है कि ट्यूसडे को एक बजे के बाद वीवैप के आसपास मिलता है तो वो ट्रेड लेना पीसीआर डायरेक्शन के साथ ज्यादा बेहतर है। अब हम क्वेश्चन आंसर में चलते हैं। राहुल, आप क्वेश्चंस ले सकते हो।
Sure, sir. Thank you. And, uh, before Q&A, I just wanted to take a moment to extend my heartfelt gratitude for your exceptional webinar on PCR data and VWAP, sir. Your expertise and clarity in presenting complex concept made the session impressively valuable. Your, uh, thorough explanation on PCR data and VWAP levels provided to our attendees with a deeper understanding to the crucial aspects of trading. The real-world example and the practical insights you shared were incredibly illuminating and making the subject matter more accessible and actionable. With that, uh, we can move to <clears throat> the Q&A session. Uh, so first question is from Mr. Gopal Srivastav. He want to ask that what is the PCR VWAP strategy before 11 a.m. in the expiry day?
Now, जो क्वेश्चन इनका है कि एक्सपायरी वाले दिन ग्यारह बजे के बाद पहले हमें कौन सी स्ट्रेटजी फॉलो करनी चाहिए। तो अब जैसे मेरी जो स्टडी है वो पीसीआर पे ही है। अब ग्यारह बजे क्या होता है, जो ओपनिंग है उसे हम बोलते हैं इमोशनल ओपनिंग। मार्केट में जब भी जो ओपनिंग होती है वो आप देखेंगे सवा नौ बजे से लेके दस बजे तक मार्केट में अननेसेसरी जिग जैग जिग जैग मूवमेंट होती है। तो बेटर है कि आप इंट्राडे ट्रेड कर रहे हैं तो शुरू की ओपनिंग अवॉइड करें तो ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि ओपनिंग जो होती है वो ओवरनाइट पे डिपेंड करती है। कल की पोजीशंस, ओवरनाइट किस तरीके से वर्ल्ड मार्केट हुआ है, पोजीशंस की लिक्विडेशंस क्या हैं। तो <clears throat> मेरे ख्याल से ओपनिंग में मुझे कोई ऐसी स्ट्रेटजी अभी नहीं मिली बैक टेस्टिंग वगैरह में जो मैं ओपनिंग में कॉन्फिडेंस के साथ आपको बोल सकूँ कि आप नौ दस बजे से ओपनिंग में ट्रेड कर पाएं। बट ये है कि ग्यारह बजे के बाद जो मैं स्ट्रेटजी डिस्कस कर किया मैंने उसकी एक्यूरेसी ज़्यादा है। ओपनिंग के लिए आपको कुछ ढूंढनी पड़ेगी। मुझे बैक टेस्टिंग करके कोई भी ऐसी स्ट्रेटजी नहीं मिली जिससे मैं पकड़ पाऊँ कि ओपनिंग सवा नौ बजे से लेके दस सवा दस बजे तक आप क्या मूव है। फिर तो आप चार्ट्स वगैरह देख सकते हैं, कैंडल स्टिक को आप यूज कर सकते हैं कि फिफ्टीन मिनट का जो ओपनिंग हाई लो है, कई बार कई ट्रेडर्स यूज करते हैं।
हम लोगों ने उसे बैक टेस्ट भी किया था, ओपन हाई लो क्लोज बोलते हैं, यानी कि जो ओपनिंग कैंडल 30 मिनट की फर्स्ट ओपनिंग कैंडल है, अगर उसका हाई ब्रेक कर रहा है तो उसका लो का स्टॉप लॉस रख करके आप ट्रेड कर सकते हैं 30 मिनट ओपनिंग कैंडल। और अगर लो ब्रेक हो रही है तो आप, अ, लो पे, अ, कर सकते हैं, लो ब्रेक करने में मंदी खेल सकते हैं। बट उसमें भी आप पीसीआर को यूज कर सकते हैं कि लो ब्रेक कर रहा है तो पीसीआर क्या है, हाई ब्रेक कर रहा है तो पीसीआर क्या है, इस तरीके से आप, अ, यूज कर सकते
Thank you sir. Uh, sir, before moving to the next question, मैं जस्ट एक हार्टफेल्ट मोमेंट लेना चाहूंगा मिस्टर महेश कुमार पटेल जी का। उनका कहना है कि Auto Trader is a nice software, just bought a membership few days ago and made deep study into it, and in 4 days only I made a profit of approx 8 lakh.
हैं।
Ji sir. <clears throat> And sir अगला क्वेश्चन है मनोज वास्तवानी जी का। उनका क्वेश्चन है कि which website you are using to refer VWAP?
देखिए, मैं, अ, जो यूज कर रहा हूँ जिसमें मैंने अभी आपको दिखाया, अ, वो रॉयटर्स है, बट रॉयटर्स, अ, कॉस्टली सॉफ्टवेयर है, सो बेहतर है कि वीवैप आपको, अ, किसी भी सॉफ्टवेयर में मिल जाएगी। आप फैल्कन यूज कर सकते हैं, स्पाइडर यूज कर सकते हैं। Falcon is a technical software, वहाँ पे आपको वीवैप भी मिल जाएगी और, अ, फैल्कन में आप पीसीआर भी प्लॉट कर सकते हैं। So that is one option. Second option is you can go for SMC auto trader, जहाँ पे आपको डेरिवेटिव्स के कई डेटा पॉइंट्स मिलते हैं, वीवैप भी मिलता है, अ, जो डेटाज हैं उनके चार्ट्स भी मिलते हैं और पीसीआर की कैलकुलेशन हर 5 मिनट पे मिलता है। बाकी जो स्टॉक्स हैं, अ, उनकी भी कैलकुलेशंस, डिलीवरीज, डेटाज वगैरह मिलते हैं। तो ये आप सेकंड ऑप्शंस में जा सकते हैं। और, अ, हम्म, हाँ, और third the simplest way is कि जो भी आप, अ, trading प्लेटफॉर्म यूज कर रहे हैं वहां पे, अ, एवरेज प्राइस आती है, एवरेज प्राइस हर, हर इंस्ट्रूमेंट की जो फ्यूचर्स में ट्रेड होते हैं। अ, इंडेक्स निफ्टी की आप स्पॉट की फ्यूचर्स आपको, अ, एवरेज नहीं मिलेगी, बट आपको, अ, फ्यूचर में मिल जाएगी जो इंडेक्स निफ्टी है। तो वीवैप की जगह आप एवरेज को भी यूज कर सकते हैं। तो ये तीन तरीके से आप वीवैप फाइंड आउट कर सकते
Thank you sir. Sir अगला क्वेश्चन है गिरीश कुमार जी का। उनका क्वेश्चन है कि which PCR we need to check, ATM, ITM और ओवरऑल?
हैं। देखिए, अगर फ्राइडे है तो आपको एटीएम से 3 स्ट्राइक ऊपर 3 स्ट्राइक नीचे चेक करनी चाहिए, क्योंकि प्रीमियम्स होती हैं सारी स्ट्राइक्स में। ये डायनेमिक पीसीआर है बेसिकली। अ, अगर आप से मंडे को चेक कर रहे हैं और आपका प्रीमियम्स ऊपर काफी है, ऊपर की स्ट्राइक्स में नीचे की स्ट्राइक्स में, तो कम से कम एटीएम प्लस 3 स्ट्राइक्स ऊपर 3 स्ट्राइक्स नीचे चेक करना चाहिए। बट अगर आप एक्सपायरी वाले दिन ट्रेड कर रहे हैं किसी भी प्रोडक्ट में जिसकी एक्सपायरी उस दिन है, तो उस दिन एटीएम और उससे एक ऊपर एक नीचे इसका कॉम्बो बना करके आपको पीसीआर को ट्रैक करना चाहिए। तो बेसिकली सबसे रिलेवेंट जो है वो एट द मनी है। इन द मनी उतनी रेलेवेंट नहीं होती है, क्योंकि इन द मनी में हमेशा आपको पीसीआर नॉर्मली वन मिलेगा या वन से ऊपर मिलेगा, but at the money important है। एट द मनी में अगर PCR is greater than one then ऊपर जाने के चांसेस ज्यादा हैं, और एट द मनी में अगर लेस देन वन है तो नीचे जाने के चांसेस ज्यादा है।
Thank you sir. Sir अगला सवाल है ब्रिज मोहन शर्मा जी का। वो चाहते हैं कि हम थोड़ा एक्सप्लेन करें रोल ओवर के कॉन्सेप्ट को।
रोल ओवर कॉन्सेप्ट काफी लंबा है, उसमें बहुत सारे स्टॉक्स होते हैं, तो वो इस वेबिनार में हम एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे, उसके लिए पूरा एक वेबिनार चाहिएगा।
जी। तो सर जैसा आप सजेस्ट करें तो एक हम वेबिनार, अ, रोल ओवर के कॉन्सेप्ट पे भी ऑर्गेनाइज कर सकते हैं।
हाँ कर सकते हैं, मैं आगे डेट्स बता दूँ।
ठीक है सर। आ, सर अगला सवाल है विकास जी का। उनका कहना है कि जो आज हमने इस वेबिनार में स्ट्रेटजी के बारे जिस स्ट्रेटजी को डिस्कस किया, क्या वो एक्सपायरी डे के ऊपर भी वर्क करेगी?
बिल्कुल वर्क करती है और आ, हर एक्सपायरी पे, हर एक्सपायरी इंस्ट्रूमेंट प्रोडक्ट पे काम करती है। और अभी तो क्या है, पांचों के पांचों दिन एक्सपायरी है, तो आप इस कॉन्सेप्ट को मंडे को मिड कैप एक्सपायरी में यूज कर सकते हैं, ट्यूसडे को फिन निफ्टी में यूज कर सकते हैं, वेडनेसडे को बैंक निफ्टी में, थर्सडे को आप निफ्टी में और फ्राइडे को आप सेंसेक्स में। यानी ये एक्सपायरी में बहुत अच्छे से काम करेगी और आप इसे हर इंस्ट्रूमेंट में यूज कर सकते हैं। और ये जब से वीकली ऑप्शन आई है तब से ये स्ट्रेटजी की एक्यूरेसी और ज्यादा हो गई है।
थैंक यू सर, ये तो काफ़ी अच्छा रहेगा हमारी ऑडियंस के लिए कि जब वो ट्रेड करेंगे तो इनको हर दिन एक अच्छा ट्रेड करने का मौका मिलेगा।
जी बिल्कुल।
आ, सर अगला सवाल है, आ, श्रेय तनवर जी का। उनका कहना है कि sir nowadays before 10:15 AM market givens a momentum, but after 12 PM market becomes sideways, what to do in that situation?
नहीं, ये रेयर होता है कि मार्केट नॉर्मली मार्केट की जो क्लोजिंग होती है that is led by professional traders, और मार्केट की जो ओपनिंग होती है that is led by emotional traders. Market में दो तरीके के ट्रेडर्स होते हैं, एक तो इमोशनल ट्रेडर्स हो गए और एक प्रोफेशनल ट्रेडर्स हो गए। तो जो क्लोजिंग होती है, क्लोज करने के लिए आपको कैपिटल डिप्लॉय करना पड़ता है, ओपन करने के लिए कैपिटल डिप्लॉय नहीं, अनवाइंड करना पड़ता है, क्योंकि ओपन में पैनिक होता है और क्लोजिंग में कंफर्मेशन होती है। तो हमेशा आप देखेंगे मार्केट की जो मूव आती है वो बारह एक बजे के बाद मूव आती है। तो normally closing is led by a professional and smart players and opening is always led by a panic और अ इमोशनल ट्रेडर्स। तो मेरे ख्याल से अगर साइडवेज है मिड सेशन में तो उसका मतलब यह है कि कोई ना कोई मूव आपको क्लोजिंग सेशन में मिलने वाली है और पीसीआर का डेटा की एक्यूरेसी क्लोजिंग सेशन में मिलेगी। तो मेरे समझ से आप अगर क्लोजिंग सेशन को ट्रेड करेंगे तो ज्यादा बेहतर रिटर्न्स मिलेंगे compare to opening sessions.
Thank you sir.
Uh, sir, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे हमने कुछ वो हमने पिक कर लिए हैं and now we are losing out of time. If you, uh, suggest then we can wrap up the session with your closing note.
एक और क्वेश्चन आ रहा है बहुत कॉमन कि पीसीआर की वैल्यू जीरो है आ, या नेगेटिव है तो क्या करेंगे।
Ji.
पीसीआर की वैल्यू देखिए, रेशियो कभी भी नेगेटिव नहीं होगा। वो आपको जो फॉर्मूला आप लगाते हो वो फॉर्मूला गलत लगाते हो, उसकी कैलकुलेशन अलग तरीके से होती है। पीसीआर की वैल्यू जीरो हो सकती है, पॉइंट वन हो सकती है, but ratio cannot be negative. ये हो सकता है कि कॉल भी कट गई, पुट भी कट गई, दोनों रेशियो, दोनों की वैल्यू नेगेटिव हो गई, तो रेशियो उससे नेगेटिव नहीं आएगा, क्योंकि रेशियो हमेशा जीरो या पॉइंट सेवन ही आएगा। वो आप जो एक्सेल में फॉर्मूला लगाते हो उसकी कैलकुलेशन में कुछ है, बट पीसीआर की रेशियो नेगेटिव नहीं हो सकती। रेशियो ऑलवेज लाइज फ्रॉम, मतलब से पॉइंट जीरो जीरो वन से लेके three four six seven eight nine ten तक आएगी। तो होप कि आपको आंसर मिल गया होगा। आप अपने एक्सेल फॉर्मूला को चेक करें, ये ratio cannot be negative. Very much. Thank you all the participants. Hope this session was useful for you. See you again. See you into the LiveTrading. Thank you very much. Thank you. Thank you, Rahul.
Thank you sir.
Yeah.